ओवैसी भाईजान के घर के बगल में मोदी और बीजेपी ने बनवा दी हिंदू संत की दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति। भाईजान के घर से महज 17 किलोमीटर दूर सबसे बड़ी हिंदू मूर्ति बनी, जिसका नाम स्टैच्यू ऑफ इक्वलिटी रखा गया।
सोशल मीडिया पर एक न्यूज़पेपर क्लिप वायरल हो रहा है। इसमें एक स्टैचू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और एआईएमआईएम के चीफ असदुद्दीन ओवैसी की फुटेज देखी जा सकती है। इसे शेयर करते वक्त यह दावा किया गया कि प्रधानमंत्री मोदी और भारतीय जनता पार्टी ने हैदराबाद में एक हिंदू संत रामानुजाचार्य की दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा का निर्माण करवा रहे हैं। लोग इसे शेयर करते हुए असदुद्दीन ओवैसी पर तंज कस रहे हैं। आपको बता दें कि हैदराबाद एआईएमआईएम के प्रेसिडेंट असदुद्दीन ओवैसी का गढ़ माना जाता है। बीजेपी नेता और minister of rural development Giriraj Singh ने भी असदुद्दीन ओवैसी पर तंज कसते हुए इसे शेयर किया। इसके अलावा सोशल मीडिया पर भी इसे काफ़ी शेयर किया गया। हालांकि हमने अपनी पड़ताल में इस दावे को गलत पाया। हमने इंटरनेट पर इसके बारे में सर्च किया तो हमारे हाथ न्यूज़ 18 का 28 अगस्त 2021 का एक रिपोर्ट लगा। इस रिपोर्ट के मुताबिक संत श्री रामानुजाचार्य की हज़ारवीं सालगिरह पर उनकी 216 फीट ऊंची प्रतिमा को हैदराबाद में स्थापित किया जा रहा है। इस प्रतिमा को स्टैच्यू ऑफ इक्वालिटी का नाम दिया गया। टीवी नाइन की एक रिपोर्ट के मुताबिक इस प्रोजेक्ट में हज़ार करोड़ तक के खर्च का अनुमान है। इसके बाद हमने स्टैच्यू ऑफ इक्वालिटी की आधिकारिक वेबसाइट खंगाली। इसमें पीएम मोदी को चिन्ना जीयर स्वामी द्वारा न्योता देने के संबंध में अपडेट मिला। इसके मुताबिक पीएम मोदी 5 फरवरी 2022 को इस प्रतिमा का अनावरण करेंगे। इसके अलावा इस समारोह में शामिल होने का न्योता राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यों के मुख्यमंत्री और कैबिनेट मिनिस्टर्स को भी दिया गया। अपनी पड़ताल में हमें ट्रस्ट के वेबसाइट पर फाइनेंशियल रिपोर्ट मिली, जिसमें कि डोनेशन और खर्चों के बारे में बताया गया है। ट्रस्ट ने इसमें दुनिया भर के अपने भक्तों से दान देने की अपील भी की है। हालांकि ध्यान देने वाली बात यह कि इस रिपोर्ट में कहीं भी पीएम मोदी या बीजेपी द्वारा किसी भी तरह का डोनेशन या खर्च देने की बात नहीं कही गई। ज़्यादा जानकारी के लिए हमने चिन्ना जीयर स्वामी के आश्रम के मैनेजमेंट कमेटी के मेंबर भारती लक्ष्मी से बात की। The logical Indian से बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि इस प्रतिमा को बनाने में किसी भी पॉलिटिकल पार्टी या पीएम की कोई भागीदारी नहीं, यह केवल भक्तों के दान से बना है। हमारे पास हर डोनेशन की रसीद भी मौजूद है। प्रतिमा के उद्घाटन में सभी राज्य के सीएम को आमंत्रित किया गया है, चाहे वो किसी भी राजनीतिक दल के हों। यहाँ तक कि असदुद्दीन ओवैसी भी आमंत्रित है। कुल मिलाकर हमने अपनी पड़ताल में पाया कि संत श्री रामानुजाचार्य की मूर्ति को जीयर एजुकेशनल ट्रस्ट द्वारा दान की मदद से बनाया गया। इसका अनावरण पीएम मोदी चार फरवरी को करेंगे, पर इसे बनाने में पीएम मोदी या भारतीय जनता पार्टी का कोई योगदान नहीं।